मेरे पास एक नोटिस आया 31 लाख रुपए का, सिर्फ फोर एफ की वजह से, सिर्फ फोर एफ की वजह से, ठीक है ना, मेरे पास एक नोटिस आया। सर ऐसा क्या था फोर एफ की वजह से जो नोटिस आया? पहले इस फोर एफ को समझो। फोर एफ हमारा बताता है ADVANCE on which tax has been paid, ADVANCE on which tax has been paid but invoice has not been issued, not covered under A to E above. क्या लिखा हुआ है पहले ध्यान से समझो, फिर दोबारा से। ADVANCE on which tax has been paid, कि एक एड़ा ऐसा ADVANCE जिस पे टैक्स पेड कर दिया गया है लेकिन उसका इनवॉइस इशू नहीं किया गया, यहां पर वो डिटेल आएगी। तो अगर मैं आपसे एक एग्जाम्पल से पूछूं कि भाई जरा मुझे ये चीज बताओ, जरा मुझे ये चीज बताओ, मैंने अप्रैल में, मैंने अप्रैल में आपसे फीस ले ली कि मैं आपका काम करूंगा, ADVANCE में फीस ले ली अप्रैल 2022 में। जरा ध्यान से समझना केस को। अप्रैल 2022 में ADVANCE में फीस ले ली, लेट सपोज करो 1 लाख रुपए या 1,18,000 रुपए मैंने आपसे फीस ले ली, 1,18,000 रुपए मैंने आपसे ADVANCE में फीस ले ली। टोटल काम था 5,90,000 का, 5 लाख रुपए का काम था, 90,000 उस पर GST था। लेकिन मैंने अप्रैल में ADVANCE ले लिया, अप्रैल 2022 में 1,18,000 रुपए, और थ्री बी में टैक्स पे कर दिया 1 लाख पे, GSTR-1 में ADVANCE दिखा दिया 1 लाख रुपए। अब जो ये 5 लाख रुपए का बिल था ये मैंने मार्च 2023 में दे दिया और ADVANCE को एडजस्ट कर दिया। तो अब बताओ फोर एफ में कितनी फिगर आएगी, फोर एफ में कितनी फिगर आएगी? एग्जाम्पल है कि अप्रैल 22 में ADVANCE लिया, अप्रैल 22 में ADVANCE लिया और मार्च 23 में, मार्च 23 में उसका 5 लाख का इनवॉइस दे दिया, तो फोर एफ में कितनी फिगर आएगी, ठीक है ना। तो जिन लोगों ने, कुछ लोग जीरो जीरो नील नील कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं पूजा जी, सीए पूजा कल्याणी जी, सर्वर कह रहा है, तो answer is zero, answer is zero. इसके अंदर 1 रुपए की फिगर नहीं आएगी जो केस मैंने डिस्कस करा है। केस इसमें देखो, फिर दोबारा पढ़ो, फोर एफ क्या कह रहा है, ADVANCE on which tax has been paid but invoice has not been issued. तो अभी जो हमने केस पढ़ा था उसमें क्या था कि ADVANCE has been paid and invoice has been issued, invoice has been issued.
और यहां पर जाना था वो कि invoice has not been issued. समझ आई मेरी बात या नहीं? तो यहां पर जब इसकी एडजस्टमेंट हो चुकी है, जब यहां पर इसकी एडजस्टमेंट हो चुकी है, तो कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता है, आप ये वाली एडजस्टमेंट थ्री बी और वन में करना भूल जाते हो। आपने ये वाली एडजस्टमेंट प्रॉपरली वन या थ्री बी से नहीं करी और तुम्हारी वन से जो डेटा उठकर आया वो गलत आ गया, तो आप उस डेटा को यहां पर ठीक कर लो, क्योंकि यहां पर सिंपल वो डिटेल आएगी ADVANCE ऑन विच, ठीक है ना, tax has been paid but invoice has not been issued. जैसे मैं आपको बताता हूं इसमें कौन सी फिगर आएगी कि लेट सपोज करो, लेट सपोज करो मुझे ADVANCE मिल गया। बहुत सारे लोग ऐसे हैं हमारे ऑडियंस, वो हमारे को पेमेंट डालकर भूल जाते हैं, सर्विस ही नहीं लेते। किसी ने पांच हजार की पेमेंट डाल दी, दस हजार की डाल दी, वो भूल गए, सर्विस ही नहीं ली, ठीक है ना। उसके बाद मैं कहता हूँ जब बुक्स फाइनल कर रहा होता हूँ, मैं कहता हूँ भाई ये ADVANCE आया हुआ ये किसका है? कह रहे सर पता ही नहीं चल रहा, कोई अपनी डिटेल ही नहीं दे रहा, पता ही नहीं चल रहा, कोई अपनी डिटेल ही नहीं दे रहा। फिर वो छह महीने बाद कहते हैं मेरे को तो छह महीने से मैगजीन ही नहीं आ रही। अबे भाई तूने पेमेंट डाल के बताया ही नहीं हमारे को, हम तुझे ढूंढ रहे थे, ठीक है ना, तू बताता तो सही। तो ऐसा ADVANCE था जब मुझे पता ही नहीं चला इकतीस मार्च में किसका है, तो मैं उसका इनवॉइस कैसे इशू करता। तो मैंने उस ADVANCE को इकतीस मार्च में ADVANCE दिखा दिया, थ्री बी में उसके ऊपर टैक्स दे दिया, GSTR-1 में उसके ऊपर टैक्स दे दिया, लेकिन मुझे पता ही नहीं चला वो था कौन। लेकिन ऐसा व्यक्ति मेरे पास दिसंबर दो हज़ार तेईस में आया और उसने कहा साहब ये मेरा ADVANCE था। तो मैंने क्या करा, दिसंबर दो हज़ार तेईस की GSTR-1 में उस ADVANCE को एडजस्ट कर दिया, उसका इनवॉइस इशू कर दिया। तो ऐसा अगर कोई ADVANCE है जिसे मैंने एडजस्ट करा है बाद में और बाईस तेईस में सिर्फ रिसीव्ड करा था, क्या करा था, सिर्फ रिसीव्ड करा था, टैक्स पेड करा था, लेकिन इनवॉइस इशू नहीं करा था, ऐसा ADVANCE फोर एफ के अंदर आएगा, ऐसा ADVANCE फोर एफ के अंदर आएगा, ऐसा ADVANCE फोर एफ के अंदर आएगा, ठीक है। हाँ जी, ADVANCE के ऊपर GST किस किस केस में लगता है? दो केस हैं जिसके ऊपर ADVANCE में GST लगता है। पहला केस तो है सर्विस वाला, दूसरा केस कोई बताएगा? दूसरा कोई केस कोई बताएगा?
ठीक है, दूसरा केस कोई बताएगा? दूसरा केस है भाई आज की डेट में, आज की डेट में दूसरा केस है कंपोजिशन स्कीम, जिसकी यहां पर हम चर्चा नहीं कर रहे, ठीक है। हालांकि दो ही केस है, तो आपके लिए जो एक केस है वो सिर्फ और सिर्फ कौन सा केस है, ठीक है। दूसरा <clears throat> पहला कौन सा केस है, अगर आपने सर्विस में कोई ADVANCE ले लिया, आपने सर्विस में कोई ADVANCE ले लिया और उसका इनवॉइस इशू नहीं करा, सर्विस में कोई ADVANCE ले लिया और उसका कोई इनवॉइस इशू नहीं करा, यहां पर फोर एफ में दिखाओगे, ठीक है जी, क्लियर हो गया। <clears throat> अपने आप को म्यूट कर ले अक्षमा यादव जी प्लीज।
ये सर सर्विस में वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट
क्या जी,
सर्विस में वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट भी आएगा ना इसमें?
अब यहां पर इस चीज को समझो, जब हम यहां पर बात कर लेते हैं कि सर्विस के ऊपर ADVANCE पर GST आएगा, ये वाली बात हम सेक्शन 12 पढ़कर, सेक्शन 13 पढ़कर सीजीएसटी का बताते हैं। अभिमन्यु बैच में हमने सेक्शन 12 और 13 करा दिया है, वो आप लोगों को क्लियर होगा कि सर्विस में क्यों आता है और कंपोजिशन में क्यों आता है, ठीक है ना। गुड्स के लिए नहीं आता, लो में लिखा हुआ है, लेकिन नोटिफिकेशन आकर गुड्स को हटा दिया गया था, और वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस में ही आता है, ठीक है जी।
कपिल सर, मुझे दो क्वेरी आ रही है पर्सनल, मुझे मैसेज आ रहे हैं अभी। एक तो कहते हैं अर्जुन बैच है उस पर डिस्काउंट दिया जाए।
अर्जुन बैच पे डिस्काउंट, अर्जुन बैच तो हमारे पास क्या हो गया है दीपक जी, हमने उसमें जो सीट है वो लगभग हमारी कंप्लीट हो गई है। बस लोगों की रिक्वेस्ट ये आ रही है कि अर्जुन बैच जो है वो एक इकतीस दिसंबर के बाद शुरू किया जाए, क्योंकि हम लोग GST में बिजी हैं। तो आज आज की क्लास तो शायद हम अर्जुन बैच की नहीं करेंगे, लेकिन अगर हमारे पास ज़्यादा रिक्वेस्ट आई तो ही पोस्टपोन करेंगे, नहीं तो अगले हफ्ते से अर्जुन बैच हम स्टार्ट कर देंगे और उसमें हमारी लगभग सीटें कंप्लीट हो चुकी हैं, ठीक है ना।
वो, वो
हाँ, वो बात अलग है कि कई लोग लेने के बाद बैच को ज्वाइन नहीं करते, तो अगर ऐसा कुछ दिखा तो हम उसमें और सीटें ले आएंगे।
तो
डिस्काउंट हमने अभी तक सबको दिया था और सब लोग इसमें से अर्जुन बैच ले चुके हैं मेरे हिसाब से, जिन जिनको लेना था, ठीक है ना। तो डिस्काउंट मुझे नहीं लगता कि लगाना। आकाश कह रहे सर कर दो ना प्लीज़ डिस्काउंट, तो चलो हमारे छावड़ा जी कह रहे हैं और आकाश जी कह रहे हैं, तो मैं टीम से बोलूँगा कि अर्जुन बैच पर, ठीक है ना, जब तक हमारा सेशन चल रहा है, ठीक है, तो एक घंटे के लिए डिस्काउंट लगा दे। लेकिन इस चीज़ को समझना, अर्जुन बैच पर डिस्काउंट लग जाएगा, तुम अपने मोबाइल ऐप से डाउनलोड करके ले लेना अर्जुन बैच, लेकिन डिस्काउंट लगा लेना। क्या है डिस्काउंट कोड आज का?
GSTR 9 special discount है, ठीक है ना। GSTR-9 special करके कूपन कोड है, वही लगा के करना। अगर किसी ने ऐप में एक बार बिना डिस्काउंट के पेमेंट कर दी उसे रिटर्न नहीं जाएगी, ठीक है। ऐप से पेमेंट होनी है, ठीक है। अब ये कह रहे हैं पाँच हजार रुपये में कर दो, हाँ ठीक है ना। मैं किताब पढ़ रहा हूँ how to be become rich, ये कह रहे हैं पाँच हजार में कर दो, ठीक है ना। पता है अर्जुन बैच कौन सी किताबों से पढ़ाया जाएगा सर? किसी को आइडिया है अर्जुन बैच किस किताब से पढ़ा रहा हूं मैं? किसी को आइडिया है अर्जुन बैच में कौन सी किताब से पढ़ाऊंगा? <clears throat>
बता दो सर।
सीए फाइनल का, सीए फाइनल की जो किताबें होती है, जो सीए फाइनल की किताबें होती हैं, ठीक है ना, सीए फाइनल की किताबों से अर्जुन बैच पढ़ाया जाएगा।
अर्जुन बैच है क्या सर?
जो सीए फाइनल की किताबें हैं मई 2024 बैच के लिए आईसीआई ने दी है, उन किताबों से अर्जुन बैच पढ़ाया जाएगा। अभिमन्यु बैच किससे पढ़ाया गया है? सीए इंटर की किताबों से, नीचे लेवल की किताबें सीए इंटर की किताबें से। सर ऐसा क्यों किया गया? पहले अभिमन्यु पढ़ाया है जो सिर्फ पैंसठ सौ रुपए का बैच था, पैंसठ घंटे पढ़ाना था। जो अर्जुन बैच है वो 180 घंटे का कोर्स है, और अर्जुन तो अर्जुन है ना, फिर उसे भीष्म पितामह का भी सामना करना है, चक्रव्यूह में जाना भी है आना भी है, ठीक है ना। हाँ जी, और बताए दूसरी क्या क्वेरी थी छाबड़ा जी?
सर ये यही डेट एक्सटेंड का मतलब इकतीस दिसंबर के बाद अर्जुन बैच लिया था। दो क्वेरी आ रही थी।
अच्छा, वो एक बार ग्रुप में देखेंगे, ठीक है ना, एक बार ग्रुप में देखेंगे क्या लोगों का आ रहा है, ठीक है ना। हाँ, अनुज मिश्रा जी की क्वेरी भी बताते हैं। अनुज मिश्रा जी बताएं आपकी क्वेरी क्या है, ठीक है ना। अनुज मिश्रा जी कोई क्वेरी तो, अच्छा इतनी लंबी क्वेरी अभी बताएंगे भाई साहब, ये क्वेरी नोट करके रख लो भाई साहब, इनकी फोटो खींच के रख लो छाबड़ा जी, ठीक है, एक बार टेबल कर ले।
हाँ जी सर। कर।
अब ये कई लोग कह रहे हैं सर,
सर सर आपने जो अभी बताया कि जो ADVANCE हो गया उसको दिसंबर में दिसंबर की रिटर्न में लेना है, तो क्या पॉसिबल है ऐसा?
हाँ
क्योंकि जब अपना जो टाइम लिमिट रहता है नवंबर तक उन्होंने किया है, सितंबर तक दिया है रिटर्न में, अक्टूबर की रिटर्न में लास्ट देना होता है, तो अगर दिसंबर की रिटर्न में ADVANCE का ले सकते?
पहले इस चीज को समझो। यहाँ पर जो मैं यहाँ पर ADVANCE का मुद्दा डिस्कस कर रहा हूं, यहाँ पर रईस काजी जी आप थोड़ा कंफ्यूज नहीं होना इसमें। हमने क्या बात करी कि मैंने ADVANCE रिसीव करा फाइनेंशियल ईयर 22-23 में, मैंने ADVANCE रिसीव करा फाइनेंशियल ईयर 22-23 में, तो मैंने जब 22-23 में रिसीव करा तो मैंने उसे GSTR-1 में दिखा दिया, मैंने 3B में दिखा दिया, मैंने GSTR-9 में दिखा दिया, जो मेरी टेबल नंबर आ रही थी ऊपर, ठीक है ना, जो मेरी टेबल नंबर 4F है। अब इस ADVANCE के अगेंस्ट में मैं सप्लाई तो 23-24 में कभी भी कर सकता हूं, 24-25 में कभी भी कर सकता हूं, 25-26 में कभी भी कर सकता हूं। तो यहां पर तो कोई रेस्ट्रिक्शन है ही नहीं ना कि जब मैं ADVANCE रिसीव कर लूंगा तो मुझे उसकी सप्लाई सितंबर तक करनी है या अक्टूबर तक करनी है, ऐसा नहीं है। तो जो मैंने अभी एग्जाम्पल लिया उसमें मैंने यही एग्जाम्पल लिया कि मैंने यहां पर 22-23 में ADVANCE रिसीव करा था, मैंने 22-23 में ADVANCE रिसीव करा था और उसकी जो सप्लाई है मैंने दिसंबर में दी, तो वो दिसंबर 23-24 में दी, इस वजह से मैंने ये एडजस्टमेंट आपको बताई है, ठीक है ना जी।
सर लेकिन जैसे।